और चलिए अब खबर में आगे बढ़ते हैं। बात अब जम्मू-कश्मीर में डोडा में आतंकियों के खिलाफ सैन्य ऑपरेशन की। डोडा के असार इलाके में मुठभेड़ में सुरक्षा बलों ने एक आतंकी को मार गिराया, जबकि एक जवान शहीद हो गया। असार के जंगलों में अभी भी कई और आतंकियों के छिपे होने की खबर है। फिलहाल सर्च ऑपरेशन जारी है।
जम्मू-कश्मीर में सीमा पार से हो रही आतंकी साजिश के खिलाफ सेना ने ऑपरेशन क्लीन एक्टिवेट कर दिया है। तस्वीरें डोडा जिले के अस्सर के जंगलों की हैं। मंगलवार शाम को सुरक्षा बलों को कुछ आतंकवादियों के छिपे होने की सूचना मिली। ऐसे में बिना देर किए सुरक्षा बलों ने रात के अंधेरे में ऑपरेशन शुरू किया। पूरे इलाके की घेरेबंदी की गई और फिर शुरू हुआ सर्च ऑपरेशन। जमीन पर पड़ी M4 rifle पर गौर कीजिए। बताया जा रहा है कि सुबह होते ही सुरक्षा बलों ने सर्च ऑपरेशन तेज किया तो खुद को घिरता देख राइफल और गोला बारूद से भरे बैग छोड़ भागने लगे आतंकवादी। हालांकि आतंकियों की ये कोशिश सफल नहीं हुई। खबर है कि सुरक्षा बलों ने एक आतंकी को उसके अंजाम तक पहुंचा दिया है। इस ऑपरेशन में 48 राष्ट्रीय राइफल्स में तैनात कैप्टन दीपक शहीद हो गए। वहीं एक स्थानीय युवक घायल हुआ है।
शाम को देखे थे 3 वो, मैं उनका पीछा कर रहा था पीछे से। अच्छा। हमला तो अभी सुबह किया, वो एक उधर ही छापा था ऊपर दरख्त पे, उसने मारा है।
बताया जा रहा है कि 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस से पहले जम्मू-कश्मीर में बड़े आतंकी हमले की साजिश रची जा रही थी, जिस पर सुरक्षा बलों ने पानी फेर दिया। माना जा रहा है कि सीमा पार मौजूद आतंक के आकाओं का असल टारगेट जम्मू-कश्मीर के विधानसभा चुनाव है, जिसकी तैयारियां तेज रफ्तार से जारी हैं।
हाल के दिनों में जम्मू-कश्मीर के कुछ इलाकों में आतंकी घटनाएं तेजी से बढ़ी हैं। LOC के उस पार कई लॉन्च पैड सक्रिय होने की भी खबर है। लोकसभा चुनाव में घाटी की 3 सीटों पर रिकॉर्ड मतदान के बाद आतंकी घटनाओं में तेजी आई है। वहीं अब आतंकियों की कोशिश प्रदेश में प्रस्तावित विधानसभा चुनाव को प्रभावित करने की है।
अगर पिछली कुछ घटनाओं पर नजर डालें तो सिर्फ अगस्त के महीने में आतंकी हमले की ये 5वीं घटना है। इस साल अब तक जम्मू-कश्मीर में Terror Attack की 36 घटनाएं हो चुकी हैं। इसमें 18 नागरिकों की जान चली गई, 19 जवान शहीद हुए, जबकि सुरक्षा बलों ने 35 आतंकवादियों को ढेर कर दिया। इस साल सबसे ज्यादा आतंकी हमले पुलवामा, अनंतनाग, बारामूला जिलों में हुए हैं। तो वहीं कुलगाम, रियासी, कुपवाड़ा समेत राज्य के दूसरे जिले से भी आतंकी हमले और घुसपैठ की खबरें आई हैं।
ऐसे में सुरक्षा बल अलर्ट हैं।
पाकिस्तान जम्मू-कश्मीर में बड़ी अशांति फैलाने के फिराक में है। पाकिस्तान ने जम्मू के राजौरी सेक्टर में करीब 4 से 5 लॉन्चिंग पैड्स को सक्रिय किया है, जिनमें करीब 30 से 35 आतंकी जो हैं वो बैठे हुए हैं और उस घड़ी का इंतजार कर रहे हैं कि किस समय वो सीमा पार करके इस तरफ आ जाए।
तेजी से बढ़ रही आतंकी घटनाओं को देखते हुए सुरक्षा बलों ने सीमा पर चौकसी बढ़ा दी है। सीमावर्ती इलाकों पर ड्रोन की मदद से नजर रखी जा रही है। दूसरे लफ्जों में कहें तो सुरक्षा बल सरहद पार से होने वाली किसी भी साजिश को नाकाम करने के लिए तैयार हैं।
ABP News आपको रखे आगे।